Namaste dear students, welcome to PT education. My name is Tushant Yadav and today we are going to talk about blue flag certification. क्योंकि रिसेंटली अक्टूबर 2020 में कसरकोड एंड पाडुबिद्री, ये दो बीचेस है कर्नाटका के, इनको BLUE FLAG का टैग मिला है from the International Agency Foundation for Environmental Education Denmark के द्वारा। इसलिए इस प्री एंड मेंस दोनों पर्सपेक्टिव से टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम जानेंगे कि BLUE FLAG सर्टिफिकेशन क्या होता है, इंडिया के आठ बीच कौन से हैं जिनको BLUE FLAG सर्टिफिकेशन दिया गया है इस International Agency Foundation for Environmental Education Denmark के द्वारा। आइए समझते हैं पूरी बात। देखिए, 2019 में Ministry of Environment Forest and Climate Change ने 13 बीचेस अक्रॉस कंट्री को आइडेंटिफाई किया था for the blue flag certification और उन्होंने एक लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज अनाउंस की थी that will be permissible in their respective coastal regulation zones for that purpose. और ये है वो 13 बीचेस जिनको Ministry of Environment Forest Climate Change ने आइडेंटिफाई किया था। इनमें से आठ बीचेस को BLUE FLAG सर्टिफिकेशन मिल गया। कौन कौन सी थर्टीन है? Shivrajpur beach of Gujarat, Ghoghla beach Diu, Bhogave beach Maharashtra, Miramar beach Goa, Padubidri and Kasaragod beach Karnataka, Bangaram beach of Lakshadweep, Kappad beach of Kerala, Golden beach Odisha, Rushikonda beach Andhra Pradesh Andhra Pradesh, Radhanagar beach Andaman and Nicobar, Eden beach Puducherry and Kovalam beach Tamil Nadu. ये थर्टीन बीच है, इनमें से आठ को BLUE FLAG सर्टिफिकेशन मिला है from the Foundation for Environmental Education Denmark के द्वारा। ये कौन सी हैं? Shivrajpur, Ghoghla, Kappad, Rushikonda, Golden beach, Radhanagar, Kasaragod and Padubidri. कहां पर है? ये है शिवराजपुर गुजरात में, घोघला ये है, गोल्डन बीच ये है उड़ीसा में, ऋषिकोंडा ये है, राधानगर बीच अंडमान निकोबार यहां पर है, यहां पर देखिएगा ये ये है, एंड ये है पाडुबिद्री एंड कसरकोड बीच कर्नाटका। तो ये आठ बीच है जिनको BLUE FLAG सर्टिफिकेशन दिया गया है Foundation for Environmental Education Denmark के द्वारा। ये BLUE FLAG सर्टिफिकेशन होता है क्या, ये हम सब जानेंगे। कसरकोड एंड पाडुबिद्री को कर्नाटका में जो बीचेस हैं इनको क्यों दिया गया है? इनके पास है grey water treatment plant, solid waste management plant, disabled friendly disabled friendly equipments to enable them to enter sea water, okay, and clean drinking water facility, bathing facility, disabled friendly and general toilets, solar power plants and solar lighting. ये सब है Kasaragod and Padubidri beaches in Karnataka. तो इसलिए उसको मिला है BLUE FLAG का सर्टिफिकेशन। ये गोल्डन बीच जो कि पुरी में है।
उसका आप नज़ारा देख लीजिए, सैंड आर्टिस्ट ने क्या बेहतरीन आर्ट बनाई है। एंजॉय किया नहीं किया आपने? BLUE FLAG सर्टिफिकेशन क्या होता है? देखिए, BLUE FLAG जो टैग होता है, ये बीच जो होते हैं BLUE FLAG बीच, ये एक इको टूरिज्म मॉडल है to provide tourist clean and hygienic bathing water facilities and amenities, safe and healthy environment, sustainable development of the area. तो BLUE FLAG जो बीच होंगे वो ENVIRONMENT फ्रेंडली होंगे, ECOLOGY फ्रेंडली होंगे। और वो इको टूरिज्म मॉडल क्यों है? क्योंकि वो टूरिस्ट को यहाँ पर बहुत ढेर सारे टूरिस्ट को अट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि उनको बहुत ढेर सारी फैसिलिटीज दी जा रही हैं। तो BLUE FLAG बीच, ये जो BLUE FLAG का टैग जिसके पास होगा उसको बोलेंगे BLUE FLAG बीच। ये BLUE FLAG सर्टिफिकेशन देता कौन है और किसके लिए ऑब्टेन किया जाता है? देखिए, BLUE FLAG जो सर्टिफिकेशन है ये बीच के लिए ऑब्टेन किया जा सकता है, ये मरीना के लिए अटेंड किया जा सकता है और सस्टेनेबल बोटिंग टूरिज्म ऑपरेटर्स के द्वारा ये अटेन किया जा सकता है। और ये as a eco label serve करता है। इको लेबल का मतलब है जिस बीच पर ये लेबल लग जाएगा BLUE FLAG का, उसे हम environment friendly, ecology friendly beach बोलेंगे। ठीक है, ये देता कौन है? फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन, एक डेनमार्क की नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। इसके द्वारा एनुअली इस सर्टिफिकेशन को रिलीज किया जाता है और ये है BLUE FLAG का टैग। ऐसा जिस बीच में ऐसा टैग होगा उसको हम BLUE FLAG टैग बीच बोलेंगे। ये चीज समझ आई या नहीं आई? और इस बीच को अगर किसी को BLUE FLAG टैग अटेन करना है जिस बीच को, उसको सर्टेन कंडीशन को फुलफिल करना होगा। जैसे कि जो स्ट्रिक्ट एनवायरमेंटल कंडीशन है उनको करना पड़ेगा, एजुकेशनल सेफ्टी रिलेटेड जो मेजर्स होंगे उनको ध्यान में रखना पड़ेगा उन्हें, और बहुत ढेर सारे क्राइटेरिया है, 33 क्राइटेरिया हैं जिनको 4 मेजर हेड्स में डिवाइड किया गया है। Environmental education and information, bathing water quality, environment management and conservation, safety and service in the beaches. इन चार हेड्स में 33 कंडीशंस को, 33 क्राइटेरियाज को बांटा गया है और इन क्राइटेरियाज को देखकर फाउंडेशन FEE, इसको तो याद रखिएगा ही फी को, foundation for environmental education Denmark beaches को BLUE FLAG सर्टिफिकेशन देती है। तो इंडिया के 8 बीच को BLUE FLAG सर्टिफिकेशन मिल गया है। आपको पूरी न्यूज समझ आई या नहीं आई? तो BLUE FLAG सर्टिफिकेशन का ये टॉपिक आपको कैसा लगा मुझको जरूर बताइएगा। ये पीटी के कुछ बेहतरीन रिसोर्सेस हैं, इनका भरपूर लाभ उठाइए। और मेरा चैनल है होप Tushant Yadav, आप लिख लीजिए होप Tushant Yadav, इस चैनल पर भी आइए और अपना प्यार यहाँ पर भी बांटिए। और इस पीटी के कुछ रिसोर्सेज जो हैं बहुत ही स्ट्रक्चर्ड वे में डिजाइन किए गए हैं, इन रिसोर्सेज का आप भरपूर लाभ उठाएं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, नमस्ते, जय हिंद।